नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं RCN today. अभी के लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा bihar shikshak bharti को लेकर, उसके बाद bed vs btc को लेकर, नए आयोग के गठन को लेकर, नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, tgt pgt भर्ती को लेकर। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सही जानकारी लोगों तक पहुंच सके। bihar shikshak bharti में कुल आवेदनों की संख्या कितनी हुई? तो मुझे जो जानकारी प्राप्त हुई है, बिहार में कुल आवेदनों की संख्या पाँच लाख अट्ठासी हज़ार के करीब हो गया है। यह रजिस्ट्रेशन है, ना कि फाइनल सबमिशन। मैं आपको बताना चाहता हूँ, फाइनल जब सबमिट होगा उसका रिकॉर्ड जो मुझे मिलेगा इस चैनल के माध्यम से आपको सूचित किया जाएगा। साथ साथ bihar shikshak bharti आना सरकार के लिए खतरे की घंटी हो गई। आपको मालूम होगा क्यों। बिहार ने अपने फ़ायदे के लिए, बिहार सरकार ने अपने फ़ायदे के लिए bihar shikshak bharti का विज्ञापन जारी किया कि बम्पर पर विज्ञापन जारी करेंगे तो चुनाव में फ़ायदा मिलेगा, लेकिन अन्य राज्यों को एलिजिबल करके बिहार सरकार ने अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार लिया, ऐसा लोगों का कहना है। फिलहाल अन्य राज्यों को मौका देना अच्छी बात है, लेकिन राज्य स्तरीय चुनाव कराना, विधानसभा में इसका लाभ लेना, अपने राज्य में इसका फ़ायदा उठाना, अन्य राज्यों के अभ्यर्थियों को एलिजिबल करना यह सही नहीं है। इसको लेकर सरकार के द्वारा अहम बैठक बहुत जल्द की जाएगी। उस बैठक में जो भी निर्णय होगा इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। वैसे कुछ ऐसा नहीं होने वाला है। हो सकता है कि बिहार सरकार के द्वारा बिहार राज्य के अभ्यर्थियों को कुछ वरीयता दी जाए, ऐसा हो सकता है। अगली खबर के बारे में बात करेंगे। अगली खबर bed vs btc को लेकर है। bed vs btc का मामला इसी महीने में सॉल्व होने की संभावना है। नहीं सॉल्व होता तो 15 अगस्त के पहले सॉल्व कर दिया जाएगा। जो भी ऑर्डर है उसकी सुनवाई हो जाएगी, कोर्ट के द्वारा ऑर्डर सुना दिया जाएगा। सवाल है कि bed vs btc में किसकी जीत होगी, ऑर्डर में क्या होगा? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बीएड को भी राहत मिलेगा और बीटीसी प्राथमिक के लिए एलिजिबल ही है, तो बीएड को बाहर करने के लिए ही केस किया गया है। तो मुझे लगता है कि बीटीसी का पक्ष तो मजबूत है, लेकिन बीएड वालों को बाहर नहीं किया जाएगा, राज्य स्तर पर छोड़ दिया जाएगा, राज्य सरकार पर छोड़ दिया जाएगा। राज्य सरकार अपने अनुसार निर्णय लेगी और बीएड वाले प्राथमिक में एलिजिबल होंगे। 2030 से जब नई शिक्षा नीति वाली बात आएगी उस समय से केवल बीएड एलिजिबल होगा और बीटीसी हो सके उस समय बंद हो जाए, उस समय तक बंद हो जाए, मुझे ऐसा प्रतीत होता। नहीं बंद होगा तो उसी प्रकार से बीएड कोर्स कराया जाएगा जिससे प्राथमिक और जूनियर इत्यादि में बीएड वाले एलिजिबल रहें। मुझे जो जानकारी है, मैं अपनी करंट जानकारी के आधार पर आपको जानकारी दे रहा हूँ। नए आयोग के गठन का प्रस्ताव पुनः कब तक?
कैबिनेट में पहुंचेगा, प्रस्ताव पर मुहर लगेगी। तो अगली जो कैबिनेट होगी उसमें नए आयोग के गठन को लेकर प्रस्ताव पुनः रखा जाएगा। अब की बार प्रस्ताव पर मुहर नहीं लगा। मुख्यमंत्री जी ने कहा कि अगली कैबिनेट बैठक में इस पर काम किया जाएगा, इस विषय में सोचा जाएगा। तो नए आयोग के गठन को लेकर मामला टलता नजर आ रहा है और हमने इस चैनल के माध्यम से बताया है किसी भी कीमत पर अगस्त सितंबर के पहले नए आयोग का गठन नहीं हो पाएगा। तो जो मेरे द्वारा बताया गया है वही सत्य होने वाला है। नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको जानकारी दी जा रही है कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के संबंध में यही सत्य है कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर आपके लिए कुछ नहीं किया जा रहा है, सरकार कुछ नहीं कर रही है। आप लोग प्रयास नहीं कर रहे हैं इसलिए सरकार कुछ नहीं कर रही है। मामला B Ed वर्सेस बीटीसी पर अटका हुआ, जिस दिन फैसला आ गया उस दिन अगर आप प्रयास करेंगे उसके बाद जो है आपको सार्थक जवाब देखने को मिलेगा, कुछ ना कुछ जवाब उधर से आएगा। तो आप लोग परेशान मत होइए, केवल B Ed वर्सेस बीटीसी वाला मामला सॉल्व हो जाने दीजिए। उसके बाद नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर असली डिसीजन आ जाएगा कि भर्ती इस वर्ष आएगी या नहीं। वैसे इस वर्ष नहीं आएगी बिना प्रयास के, लोकसभा चुनाव के बाद ही देने की तैयारी है, इसलिए आपको प्रयास करना पड़ेगा। तो B Ed वर्सेस बीटीसी वाला मामला सॉल्व होने के बाद एक बार प्रयास बड़े स्तर बड़े स्तर पर किया जाएगा। बात करेंगे tgt pgt नई भर्ती को लेकर। अभी पुरानी भर्ती पर काम नहीं हुआ और लोग वीडियो बनाने लगे कि नई भर्ती आएगी, नई भर्ती आएगी, आएगी तो इस महीने आएगी। भैया कुछ भी नई भर्ती को लेकर चर्चा नहीं, पहले पुरानी परीक्षाएं हो जाएं उसके बाद नई भर्ती पर चर्चा होगी। नए आयोग के माध्यम से सबसे पहले तीन भर्तियों को प्राथमिकता पर रखा गया है, tgt पीटी, यूपी टेट और असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती। इन तीनों पर काम होने के बाद ही किसी काम के बारे में सोचा जाएगा। तो आगे कोई अपडेट मिलेगा तो इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सही सटीक जानकारी लोगों को मिल सके।